नमस्कार दोस्तों Harmonium Lover YouTube चैनल और Antique Harmonium में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही पुराना बहुत ही एंटीक कुकर्ड रीड जो बहुत ही फेमस रीड है और बहुत ही एंटीक है बहुत ही कम ओरिजिनल मिलती है जो Harmonium है इस पर Manufacturing Date भी लिखी है जो मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगा जो इसका यह आप देख सकते हैं यह पुराना जर्मन सेलोलाइट है कई जगा से टूटा भी हुआ है पर बिल्कुल अच्छी कंडिशन में अभी भी अवेलेबल है इसमें अभी भी पढ़ा है अच्छी कंडिशन के अंदर है और जो इसके लकडी के स्टोपर है बहुत ही यूनीक बहुत ही पुराने स्टोपर है छे स्टोपर है इसमें और जो ग्राम के स्वर हैं ये तीन ग्राम के स्वर आगे दिये हुए और बाकी चार ग्राम के स्वर ये पीछे दिये हुए आप देख सकते हैं यहां भी पुराना जर्मन सेलोलाइट है, यह सेलोलाइट आज के टाइम में नहीं मिलता है, इसी में लगा हुआ बहुत अच्छी कंडिशन में बिला है, इंग्लिश चाबी है इसकी, मैं आपको पूरा इसको खोल के दिखाऊँगा, यह आप देख सकते हैं, डवल बैलो के बहुत ही अच्छा लेदर का बैलो है यह, पीछे की कंडिशन लकडी की बात करें तो यह बर्मा टीक है, पीतल के इसके हैंडल है दोनों तरफ, आपको इसकी रीड की कंडिशन भी दिखाता हूं खोल के, हम इसको भी खोलते हैं, हार्मोनियम को, यह आप देखी अंदर से, बहुत अच्छी कंडिशन के अंदर पड़ाया भी, रीड की कंडिशन में सिंगल ट्यूनिंग के अंदर है, यह लिखा हुआ, कुकड, लाव जेन बोस, कुकड, आप रीड की कंडिशन देख सकते हैं, बहुत अच्छी कंडिशन में भी रीड है, सिंगल ट्यूनिंग के अ नहीं है इसमें यह बास का रीड था यह मेल का रीड है अंदर सभी लाइन में फर्स्ट रीड पे लौब जी और संस कूकर मेंशन है यह फीमेल का रीड है यह आप देख सकते हैं बिलकुल अंटच सिंगल ट्यूनिंग के अंदर मतलब जब से यह हार्मोनियम बना है 82 एर उल्ड है और उसके बास सिंगल एक बार ट्यूनिंग हुआ है यह रीड कभी भी ट्यून नहीं हुआ आपको मैं यह भी दिखाता हूं उसका भी यह आप देखी इस पर मैनिफेक्चिंग डेट भी है 28 मर्च 1941 ट्यूंटी एट मैर्च 1941 यह मैनिफेक्चिंग डेट इस पर लिखी हुई है यह बहुत कम होता है जो मैनिफेक्चिंग डेट कंपनियां लिखती थी पहले बहुत ही बढ़िया कंडिशन में हार्मोनिम मुझे अवेलेबल हुआ है और काफी यूनीक हार्मोनिम है आप देख सकते हैं यह इसका कवर है किसी को भी यह हार्मोनिम परचेज करना है तो मुझे परसनल कोल कर सकता है इसका वीडियो मेरे पास अवेलेबल है मैं वीडियो उसको वर्टसप पर शेर कर सकता हूँ आप इसकी कंडिशन देख लीजे उसके बाद इसका वीडियो अगर आपको चाहिए तो मैं वीडियो दे दूगा थैंक यू